दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, सरायकेला खरसावां में भयंकर सड़क हादसा, पाँच लोगों की मौत। चांडिल थाना इलाके के चिलगू में गुरुवार की सुबह बारात से लौट रही मिनी ट्रक पुल से टकराकर पलट गई। बारात ईचागढ़ थाना क्षेत्र के दारूदा से कांदर बेड़ा के पास रामगढ़ गई थी। मिनी ट्रक की रफ्तार इतनी तेज थी कि पुल से टकराने के बाद चालक वाहन को नियंत्रित नहीं कर पाया। सड़क हादसे में अब तक पाँच लोगों की मौत हो गई, जबकि तेरह लोग घायल हैं। इनमें से तीन की हालत बेहद गंभीर बताई जा रही है, जिन्हें रिम्स रेफर कर दिया गया है। बड़ी खबर है, मनी लॉन्ड्रिंग मामले में झारखंड सरकार ने खनन सचिव को किया निलंबित। जी हां, बड़ी खबर है, झारखंड सरकार ने झारखंड की खनन सचिव पूजा सिंघल को मनी लॉन्ड्रिंग मामले के चलते निलंबित कर दिया है। इससे पहले झारखंड की खनन सचिव पूजा सिंघल को प्रवर्तन निदेशालय ने खूंटी में मनरेगा निधि के कथित गबन और अन्य आरोपों से जुड़ी धन शोधन जांच में लगातार दो दिनों की पूछताछ के बाद बुधवार को गिरफ्तार कर लिया था। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तारी के बाद सीनियर आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल को सस्पेंड कर दिया गया। बड़ी खबर है, झारखंड के सत्तर मूल्यांकन केंद्रों पर हो रही है मैट्रिक इंटरमीडिएट की कॉपियों की जांच। जैक की ओर से जल्द से जल्द मैट्रिक और इंटरमीडिएट एग्जाम 2022 का रिजल्ट जारी करने की तैयारी की जा रही है। गुरुवार को झारखंड के सत्तर मूल्यांकन केंद्रों पर उत्तर पुस्तिकाओं की जांच शुरू की गई है। हालांकि पहले दिन होने के कारण शिक्षकों ने मूल्यांकन को लेकर चार्ज लिया है। शुक्रवार से तेजी से कॉपियों की जांच की प्रक्रिया शुरू होगी। झारखंड में मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षाएं 24 मार्च से शुरू हुई थीं। दसवीं की परीक्षा 20 अप्रैल को खत्म हुई, वहीं इंटर की परीक्षाएं 25 अप्रैल को खत्म हुई थी। इन दोनों परीक्षाओं में लगभग सात लाख एग्जामिनर परीक्षा में शामिल हुए थे। बड़ी खबर है, अप्रैल में अनुमान से अधिक ज़्यादा बढ़ी खुदरा महंगाई। बड़ी खबर है, महंगाई के मोर्चे पर देश की आम जनता को एक बार फिर तगड़ा झटका लगा है। खुदरा महंगाई अप्रैल महीने में उम्मीद से ज़्यादा बढ़ी है। सरकार की ओर से गुरुवार को जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार अप्रैल महीने में कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स यानी सीपीआई सात दशमलव सात नौ फीसदी रही है। गौरतलब है कि इससे पिछले महीने मार्च में यह छः दशमलव नौ पाँच फीसदी की दर से बढ़ी थी। बता दें कि खुदरा महंगाई का यह 18 महीने का उच्च स्तर है। पिछले साल की समान अवधि में यानी अप्रैल 2021 में देश की खुदरा महंगाई दर चार दशमलव दो एक फीसदी थी। बता दें कि खुदरा महंगाई के आंकड़े जारी होने से पहले ही विशेषज्ञों ने अनुमान जताया था कि अप्रैल में इसकी दर बढ़कर साढ़े सात फीसदी तक पहुंच सकती है।
दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। ग्यारह राज्यों की संतावन सीटों पर 10 जून को होगा मतदान। चुनाव आयोग ने राज्यसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। ग्यारह राज्यों में राज्यसभा की संतावन खाली सीटों पर 10 जून को चुनाव होंगे। जून अगस्त के तीन महीने के दौरान जिन सदस्यों का कार्यकाल खत्म हो रहा है, उनमें केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल, अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी भी शामिल हैं। उधर विपक्षी दल कांग्रेस के भी पी चिदम्बरम, कपिल सिब्बल, जयराम रमेश और अंबिका सोनी जैसे दिग्गजों का कार्यकाल खत्म हो रहा है। पार्टी उन्हें भी दोबारा सदन में लाने की पूरी कोशिश करेगी। इस चुनाव में उत्तर प्रदेश की सबसे अधिक सीट 11 सीटों पर मतदान होना है, जबकि तमिलनाडु और महाराष्ट्र में छः छः, बिहार में पाँच, कर्नाटक, राजस्थान और आंध्र प्रदेश में चार चार, मध्य प्रदेश और ओडिशा में तीन तीन, पंजाब, झारखंड, हरियाणा, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में दो दो सीट शामिल हैं। बड़ी खबर है, झारखंड पंचायत चुनाव में सैंतीस प्रतिशत सीटों पर बिना चुनाव उम्मीदवार विजयी घोषित। झारखंड में पंचायत चुनाव के प्रथम चरण में सोलह हजार सात सौ सत्तावन सीटों में से सैंतीस प्रतिशत से अधिक सीटों पर बिना चुनाव के ही उम्मीदवार को विजयी घोषित कर दिया गया। बताया जा रहा है कि सोलह हजार सात सौ सत्तावन सीटों में से सैंतीस दशमलव एक आठ प्रतिशत या छः हजार दो सौ इकतीस सीटों पर नामांकन वापस लेने और पर्चे खारिज किए जाने के बाद केवल एक एक प्रत्याशी ही था। पहले चरण में कुल उनचालीस हजार एक सौ बारह उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया था। इसमें से चौदह हजार उन्यासी ने पंचायत सदस्य के लिए, एक हजार एक सौ सत्ताईस ने मुखिया पद के लिए, एक हजार चार सौ पाँच ने पंचायत समिति के सदस्य के लिए और एक सौ छियालीस ने जिला परिषद सदस्य के लिए नामांकन पर्चा भरा था। पंद्रह मई को मौसम की पहली बारिश की संभावना, दो दिन बाद अंडमान पहुंचेगा दक्षिण पश्चिम मानसून। भीषण गर्मी से परेशान लोगों के लिए राहत भरी खुशखबरी है। इस साल दक्षिण पश्चिम मानसून जल्द आ रहा है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पंद्रह मई को मौसम की पहली बारिश होने की संभावना है। सामान्य रूप से मानसून 19-20 मई तक अंडमान निकोबार पहुंचता है। इस साल समय से चार दिन पहले 26 मई को मानसून के केरल पहुंचने की संभावना है। मौसम, जी हां, भारतीय mausam vibhag ने गुरुवार को एक बयान में कहा कि दक्षिण पश्चिम मानसून के 15 मई के आसपास दक्षिण अंडमान सागर और निकटवर्ती दक्षिण पूर्वी खाड़ी में पहुंचने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार विस्तारित पूर्वानुमानों में लगातार मानसून के समय से पहले केरल में दस्तक देने और उत्तर की ओर बढ़ने के संकेत मिल रहे हैं। घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में पंचायत चुनाव के लिए जारी हुआ दिशा निर्देश। झारखंड पंचायत चुनाव को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं।
घोर नक्सल प्रभावित इलाकों में भी शांतिपूर्ण मतदान हो, इसके लिए सुरक्षा बलों को आवश्यक दिशा निर्देश भी जारी कर दिया गया है। उन्हें सख्त हिदायत दी गई है कि पुलिस मुख्यालय के दिशा निर्देश व बनाई गई रणनीति के अनुसार सुरक्षा बल को काम करना होगा। उग्रवाद प्रभावित इलाकों में बल की सभी गतिविधियाँ रणनीतिक होंगी। गंतव्य तक पहुँचने के लिए अलग अलग रास्तों का सहारा लेना होगा। जिस रास्ते से बल जाएगा, उस रास्ते से नहीं लौटेगा। कच्चे व जंगली रास्तों पर वाहनों का प्रयोग किसी भी परिस्थिति में नहीं करना है। जहाँ तक संभव हो पैदल चलने के क्रम में प्रचलित आम मार्गों से अलग चलना होगा। नक्सलियों के एम्बुश वाले स्थानों पर वाहनों की गति तेज रखें और वाहनों के काफिले में वाहनों के बीच की दूरी कम से कम सत्तर पचहत्तर मीटर रखें। रेलवे का बड़ा कदम 19 अधिकारियों को जबरन दिया वीआरएस। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव इन दिनों एक्शन में हैं। रेल मंत्री ने साफ कर दिया है कि लापरवाह अधिकारियों के लिए अब विभाग में कोई जगह नहीं है। रेलवे ने बुधवार को प्रतिकूल सतर्कता रिपोर्ट वाले अपने 19 अधिकारियों को सेवानिवृत्त कर दिया। रेलवे ने इस नियम को लागू किया कि किसी सरकारी कर्मी को न्यूनतम तीन महीने का नोटिस देकर या इस अवधि का वेतन देकर सेवानिवृत्त के लिए बाध्य किया जा सकता है। खबरों के अनुसार 19 अधिकारियों के अलावा पिछले 11 महीने में 75 अन्य अधिकारियों को वीआरएस लेने के लिए बाध्य किया गया, जिनमें महाप्रबंधक एवं सचिव जैसे वरिष्ठ अधिकारी शामिल हैं। खबरों को माने तो यह कदम ठीक काम, जी हाँ ठीक से काम नहीं करने वालों से निजात पाने के केंद्र सरकार के प्रयासों के तहत उठाया गया है। जिन 19 लोगों को सेवानिवृत्त किया गया है, उनमें इलेक्ट्रिकल एवं सिग्नल सेवाओं के चार चार अधिकारी, मेडिकल एवं सिविल से तीन तीन अधिकारी, कार्मिक से दो, स्टोर यातायात एवं मैकेनिकल से एक एक अधिकारी शामिल हैं। बड़ी खबर है, शिक्षा मंत्रालय ने स्कूलों को जारी किए दिशा निर्देश। शिक्षा मंत्रालय ने गर्मी के प्रकोप और लू के दुष्प्रभावों से निपटने के लिए स्कूलों द्वारा बरती जाने वाली सावधानियों के संबंध में दिशा निर्देश जारी किए। मंत्रालय ने स्कूलों को प्रातः सात बजे से चलाने और दोपहर से पहले छुट्टी करने की सलाह दी है। शिक्षा मंत्रालय ने स्कूलों के समय, परिवहन, मिड डे मील, आवासीय विद्यालयों आदि के लिए कुछ दिशा निर्देश जारी किए हैं। दिशा निर्देश में स्कूलों को समय व दिनचर्या में संशोधन सहित स्कूल बसों में छात्रों की सीमित संख्या, छात्रों के साथ में जल व टोपी रखने, मिड डे मील के तहत ताज़ा खाना परोसने आदि कई दिशा निर्देश दिए हैं। दिशा निर्देश में कहा गया है कि स्कूल का समय जल्दी शुरू हो सकता है और दोपहर से पहले ख़त्म हो सकता है। समय प्रातः सात बजे से हो सकता है एवं प्रतिदिन स्कूल के घंटों की संख्या कम की जा सकती है।
दोस्तों, बड़ी खबर है, कोरोना के बढ़ते मामलों पर रेलवे का बड़ा कदम, यात्रा में मास्क लगाना अनिवार्य। देश में कोविड 19 के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए गृह मंत्रालय की सलाह पर रेलवे ने सोमवार को एक नई एसओपी जारी की है। इसके अनुसार अब रेलवे से यात्रा करने वाले यात्रियों को ट्रेन और रेलवे परिसर में मास्क लगाना अनिवार्य होगा। दरअसल पिछले दिनों कोरोना के मामले कम होने पर ये अनिवार्यता हटा दी गई थी। इस पत्र में यात्रियों को अपने गंतव्य पर पहुँचने के बाद भी कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने की अनुशंसा की गई है। रेल यात्रा के दौरान कोरोना प्रोटोकॉल की फिर वापसी हो रही है। भारतीय रेलवे ने देश में एक बार फिर से अपना पैर पसार रही कोरोना महामारी के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए भारतीय रेलवे ने यात्रियों के लिए ट्रेन में सफर के दौरान मास्क लगाना एक बार फिर से अनिवार्य कर दिया है। रेलवे बोर्ड के कार्यकारी निदेशक ने सभी जोन के चीफ कॉमर्शियल मैनेजर को पत्र भेजकर बोर्ड के निर्देश से अवगत कराया है। बड़ी खबर है, चक्रवाती तूफान असानी का असर आंध्र प्रदेश सहित कई राज्यों में भारी बारिश अलर्ट। आंध्र प्रदेश में चक्रवाती तूफान असानी का बड़ा खतरा टल गया है, फिर भी प्रशासन हाई अलर्ट पर है। तूफान के असर से आंध्र प्रदेश में भारी बारिश के साथ बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ में भी तेरह मई तक बारिश की संभावना है। तेज हवाएँ भी चलेंगी। आंध्र सरकार ने तूफान की आशंका वाले सात जिलों में चार सौ चौवन रिलीफ कैंप खोले हैं। तटीय जिलों गुंटूर और कृष्णा जिलों में रेड अलर्ट है। अगले 24 घंटे के दौरान तटीय आंध्र प्रदेश में मध्यम से भारी बारिश की संभावना है। तटीय ओडिशा, पश्चिम बंगाल, पूर्वोत्तर भारत, केरल के कुछ इलाकों, तमिलनाडु, दक्षिण कर्नाटक, सिक्किम और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के अलावा बिहार, झारखंड, आंतरिक ओडिशा, दक्षिण छत्तीसगढ़, तेलंगाना के कुछ हिस्सों, कोंकण और गोवा, उत्तरी आंतरिक कर्नाटक, दक्षिण मध्य महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में हल्की बारिश हो सकती है।